अस्सलाम वालेकुम जी, this is your boy Mohammad Umar and you are watching Noobie Reaction. उम्मीद है यार Bangladesh के तमाम सिंगल मिंगल लोग ठीक होंगे। तो यार कैसे हो तुम सब? आज एक इंपॉर्टेंट वीडियो पर रिएक्शन देने जा रहा हूँ पाकिस्तानी मीडिया अबाउट Bangladesh. ये पाकिस्तान का एक मीडिया चैनल है जिसने Bangladesh के बारे में कमेंट किया है। मीडिया में बैठे हुए हैं, मीडिया के लोगों ने नहीं कमेंट किया, पाकिस्तान की जो जो गवर्नमेंट की लोग हैं उन्होंने, ये डेवलपमेंट के मिनिस्टर हैं और दूसरी तरह मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और टेली कम्युनिकेशन इस तरह की कोई मिनिस्ट्री थी, उसके ये हेड रह चुके हैं। तो उनके ये डिबेट हो रही थी बिटवीन अपोजिशन एंड गवर्नमेंट, तो उसके बारे में Bangladesh की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ें की गई हुई हैं। तो देखते हैं ये तारीफ़ें क्या है। वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि इस तरह के अमेजिंग इंटरटेनिंग रिएक्शन सिर्फ इसी चैनल पे अपलोड होते हैं और सबसे पहले आप देख सकते हैं। तो let's start the video. Three two one here we go.
अच्छा, एहसन साहब से भी इसका मेरे ख्याल थोड़ा सा ले लें जायज़ा। एहसन साहब, जो इक़्तिसादी मामला है, आज मैंने Bangladesh के प्रोग्राम में आने से पहले नंबर्स ही पढ़ रहा था कि 71 से 2021 का सफ़र उनका कैसे रहा। वहाँ गुर्बत कम हुई है, अनएम्प्लॉयमेंट वहाँ कम हुई है, उन्होंने औरतों की तालीम, बच्चों की तालीम के ऊपर बहुत काम किया, हम नहीं कर सके।
देखा,
बरामदात उन्होंने मेजर थ्रस्ट रखा, चालीस अरब डॉलर से ऊपर लेके। कॉटन नहीं वहाँ पैदा होती, कॉटन शर्ट्स वो एक्सपोर्ट करते हैं, हम वाइट कॉटन शर्ट नहीं एक्सपोर्ट कर सकते। हुआ क्या है दो मुल्कों के अंदर?
नहीं देखिए, उसमें दो चीज़ों का फ़र्क है। सबसे पहले मैं भी 16 दिसंबर के हवाले से कहूँगा कि आज एक बड़ा दिलखराश दिन है। 50 साल हो गए हैं Bangladesh को अलहदा हुए, और मुझे याद है कि जब मैं छोटा था बचपन में, जब भी मौसम बरसात आता था तो पीटीवी के ऊपर एक बड़ा मातमी सा मौसीकी चलती थी कि मशरकी पाकिस्तान में सैलाब आ गया और वहाँ के भाइयों की मदद के लिए दिल खोल के चंदा दीजिए। तो हम एक किस्म का उसे समझते थे कि वहाँ पे सिर्फ सैलाब ही आते हैं और कुछ नहीं होता। आज पचासवीं सालगिरह पे उन्होंने इश्तिहार शाये किए हैं कि हमने पाकिस्तान को हर इकनॉमिक इंडिकेटर में बीट किया। तो एक उन्होंने बड़ा प्राइड लिया है और हमें खुशी है कि Bangladesh ने तरक्की की है।
हम्म या ये ये चीज़
उसकी वजह क्या है? मेरा ख्याल है कि दो चीज़ें हैं जिसके ऊपर हमें गौर करना चाहिए। एक ये है कि उन्होंने एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की मंजिल हासिल कर ली है कि एक निज़ाम है जिसके साथ कंटिन्यूटी से चल रहे हैं। दूसरी मैं चीज़ जो देख रहा था कि हमारा और Bangladesh का जो नुमाया फ़र्क है, Bangladesh, Vietnam, Laos, Malaysia, Singapore, Japan, Korea, इन सब इकॉनमीज़ में आप देखें जो फास्ट इमर्जिंग एशियन इकॉनमीज़ थी, इनमें से किसी पर भी डिफेंस का बर्डन नहीं था।
भाई ट्रू बात। हम्म
Bangladesh spends one percent of their GDP on the defence budget.
उसके मुकाबले में हम चार फ़ीसद से ज़्यादा स्पेंड करते हैं on our defence. So we have a security state. हमारा जो एक सिक्योरिटी का हमारा खर्चा है वो बहुत भारी है, जिसके लिए हमें तालीम और सेहत से कुर्बानी देनी पड़ती है ताकि हम सपोर्ट कर सकें सिक्योरिटी को।
सही बात है, एक साइड पे अफगानिस्तान है जहां हर कोई मुल्क घुसा हुआ है और दूसरी साइड पे इंडिया भाई।
Bangladesh का वन परसेंट है और अगर आप वो देखिए जो अगर उनका भी चार परसेंट होता तो शायद वो इस तरह ना कर सकते। तकरीबन मैंने देखा कि उनका ये नौ बिलियन डॉलर फालतू बचता है कि अगर वो अपना डिफेंस को उन्होंने कम रखा हुआ है। उनकी अपनी जियो इकोनॉमिक सिचुएशन है।
ये आपकी ये जो आपने एक चीज़ पिक की है ठीक है, लेकिन हमें मुल्क की बरामदात को पचास अरब डॉलर पर ले जाने से कोई नहीं था रोकता, तालीम के ऊपर इजाफी सौ अरब रुपया खर्च करने से कोई नहीं था रोकता, हम नहीं करते।
वो देखिए ना, जब आपके पास जब आपके पास स्टेबिलिटी होती है, मैं आपसे अर्ज़ करूं, देखिए ना नदीम, आप पाकिस्तान का आज एक्सपोर्ट का डायलमा किया, ये हमने हम तो मर गए हैं ना, ये स्टडीज़ करते विजन 2010 विजन 2025 को चलने नहीं देता, हुकूमत की टांगें खींच ली जाती हैं। देखिए आपका एक्सपोर्ट्स का प्रॉब्लम ये है कि you have an a commodity sector production base.
हम्म
जब आप कमोडिटी सेक्टर्स के अंदर हैं तो आपको प्रीमियम नहीं मिलता, और जब आपसे कुछ सस्ता पैदा करने वाला आ जाता है वहाँ बायर वहाँ पे शिफ्ट हो जाता है। हमारे यहाँ अगर हमने वैल्यू एडिशन में जाना है तो this requires, या आपने नए क्लस्टर्स डेवलप करने हैं, इसके लिए पाँच से दस साल का पॉलिसी कंटिन्यूटी चाहिए। आप अगर सरमायादारों को हैरास हैरस करेंगे, आप अगर यहाँ पे पॉलिसीज़ को हर रोज़ चेंज करेंगे, मुझे बताइए कौन सरमायादार आएगा?
सही बात है।
आपकी अगर एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी नहीं होगी, कहाँ से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होएगी? अगर आपका लीगल स्ट्रक्चर जो है स्टेबल नहीं होगा, कौन सा फॉरेन इन्वेस्टर है जो पाकिस्तान में आके इन्वेस्ट करेगा? क्योंकि उसको लीगल सिक्योरिटी चाहिए।
तो यार ये थी वीडियो, काफ़ी ज़्यादा अच्छी बातें की गई हुई हैं Bangladesh के बारे में, Bangladesh की तारीफ़ों के पुल बांध दी गई हुई हैं। जो आ, आ, ब्लैक कोट वाले थे ना वो इमरान खान की पार्टी के थे और जो दूसरे वाले थे वो नवाज शरीफ की पार्टी के थे। और मैं बताता जाऊं कि मैं इमरान खान का सपोर्टर हूं और जो दूसरी साइड वाले थे अहसन इकबाल उनका नाम था, जिन्होंने मेरे ख्याल से बादामी कलर का और इस तरह का पैंट कोट पहना का हुआ था। तो यार मैं उनके शहर में पढ़ के आया हूँ, मेरी यूनिवर्सिटी इनके शहर में ही थी। तो यार ये बहुत ही एजुकेटेड पर्सन है और काफ़ी अच्छे काम करने वाले इंसान हैं। और मेरे ख्याल से नवाज शरीफ की पार्टी में सबसे नवाज शरीफ से भी काबिल ये शख्स ही है। तो यार ये सेम आर्टिकल मैंने भी पढ़ा था जिसमें वो Bangladesh का जीडीपी वर्सेस डिफेंस को कंपैरिजन कर रहे थे पाकिस्तान के साथ, और सेम टू सेम यही था, वहाँ लिखा हुआ था कि पाकिस्तान का चार परसेंट ज़्यादा है, क्योंकि हमारी काफ़ी ज़्यादा सिचुएशन है, टेंस है, हमें एक साइड पे इंडिया लगता है जो कि पाकिस्तान पे आ, कहता है कि ये पाकिस्तान हमारा आ, मुल्क है, इसको हमने हासिल करना है, वो इनके ये पॉलिसी बयान है बीजेपी के। और फिर दूसरी साइड पे अफ़गानिस्तान है, वहाँ रूस आया, अमेरिका आया, चीन की इन्वॉल्वमेंट है, तो तुर्की की, मतलब पूरी दुनिया की वहाँ इन्वॉल्वमेंट है। तो हमें काफ़ी ज़्यादा ना ख़तरा होता है हमें वहाँ। और सबसे जो लंबा बॉर्डर है वो पाकिस्तान का, वो इन अफ़गानिस्तान के ही साथ है, तो उसको मैनेज करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। जबकि Bangladesh को इतनी टेंस सिचुएशन नहीं है, उसके पड़ोसी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। कभी लव एंड रोमांस और हेट इस तरह म्यांमार के साथ चल जाता है, लेकिन ओवरऑल Bangladesh की जो सिचुएशन है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है और Bangladesh का विन विन सिचुएशन में है, उसके जितने भी है नेबरिंग कंट्रीज़ हैं। और Bangladesh ने ये यही ये एक छोटा सा पॉइंट है, लेकिन ये चीज़ आपको माननी पड़ेगी, उन्होंने अपना काम किया है, इम्पोर्ट्स बढ़ाई हैं, एक्सपोर्ट्स बढ़ाई हैं, इम्पोर्ट्स कम की हैं, तो जिसकी वजह से उन्होंने तरक्की की है। लेकिन ये जो मिस्टर एहसन इकबाल थे, इनकी बात में भी बिल्कुल सदाकत है। जी हाँ, ये बिल्कुल बात उन्होंने ठीक की है। जब आपके पास इन्वेस्ट करने के लिए काफ़ी पैसे हों तो रेवेन्यू भी आप जनरेट कर सकते हो, क्योंकि वो कह रहे थे कि 900 अरब 900 अरब अरब पैसे बांग्लादेशी टका उनके पास रह जाता है, क्योंकि उनका जो वन परसेंट है डिफेंस पर एक्सपेंड करते हैं, लेकिन हम फोर परसेंट करते हैं और हमें हमेशा जो जो बजट है उसमें लॉस होता है वो, और हमें कर्ज लेके वो पूरा करना पड़ता है। तो एक बड़ी तगड़ी बात की थी कि जब Bangladesh ने अपने पचास साल मुकम्मल किया और उसने पाकिस्तान को बताया भाई कि भाई हम वो वो मुल्क नहीं जहाँ सैलाब आते रहे, हमने अब पाकिस्तान को हर मैदान में और हर चीज़ में शिकस्त दी है। और ये फ़िक्र लम्हे है पाकिस्तान के लिए कि उनको भी देखना चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं। पाकिस्तान में स्टेबिलिटी नहीं है, मैं सीधी आपको बताऊं, पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है। Bangladesh में भी स्टार्टिंग में थोड़ी प्रॉब्लम हुई थी, लेकिन उन्होंने ये स्टेबिलिटी हासिल कर ली हुई है। आपको पता है the father of Bangladesh Sheikh Mujibur Rahman की असैसिनेशन हुई थी, वो इंस्टेबिलिटी का ही नतीजा था। कुछ कुव्वतों ने इंस्टेबिलिटी करने की कोशिश की, लेकिन Bangladesh के जो स्टेट है उसने काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्टेबिलिटी हासिल कर ली हुई है। तो कंग्रेचुलेशन टू Bangladesh, और इंशाल्लाह आप तरक्की करेंगे। हम पाकिस्तानी भाई और मुसलमान भाइयों को आपकी तरक्की से खुश है, हम हसद नहीं करते। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है वीडियो को लाइक कमेंट शेयर, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।